पिछले कुछ समय से राहुल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी एक विशे को लेकर बहुत मुखर हैं और वो काफी बात बोल रहे हैं कई अपशब्द भी बोलें रफैल को लेकर क्या आपको लगता है कि बीजेपी को रफैल रफैल बोलके डिफिश्ट डालने की कोशिश है पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे देश की जनता का भरोसा तुटे और मैं बड़े भरोसे के साथ के माज़ा एक घोटाले की बात निकलते घोटाले की संका भी नहीं रहेगी जब सारी चीज़े सामने आएगी और सुप्रीम कोट में के संस्कृति होती है जाए भी आप सुप्रेम कोट में और मैं इनको पुछना चाहता हूं कि इतनी सारी इंफर्मेशन आपको कौन कंपनी दे रही है कहां से आ रही है इसका भी तो जबाब दे और अगर इतने सठी कांकड़े है तो उन्होंने सुप्रीम कोट के अंदर पार्टी इन पर्शन जाना चाहिए कॉछ चीज़े सार्वजनी के मैं आज बता देता हूं आपको ये कह रहा है कि अनी लंबानी को ओडर दे दिया अनी लंबानी के वहाँ एक भी रफेल का विमान बनना ही नहीं है अब इतना जूट बोलते हैं एक भी विमान नहीं बनना है 36 के 37 रफेल प्रांस में बनने है अब कहां से ओडर दे दिया किस चीज़ का ओडर दे दिया कोई जबाब तो दे है H.A.L. का ओडर ले लिया यहां बनने ही नहीं है तो H.A.L. का ओडर कहां से लिया 36 के 36 रफेल विमान वहीं बनने है इस प्रकार के जूट जन्ता में फिलाने का काम करते हैं मगर जूट के पैर नहीं होते साब जब सत्य बाहर आता है सूरिय की तरह निकलता है और जूट बोलने वालों का मुझ काला होता